दरोहर है, गीता हजारों साल से प्रासंगीख है, विश्व के नेताओं से लेकर सामान ये मानवी तक सभी को गीता ने लोग हित्मे कर्म करने का मार्ग दिखाया है भारत के करीब करीब हर घर में तो किसी न किसी रूप में बगवत गीता गुराजमान है ही, दुनिया भर के अनेक महान विभुतियां भी इसकी दिव्यता से अच्छोती नहीं रह पाई ज्यान से लेकर विज्यान तक हर शेत्र के अनेक लोगों की प्रिणा कुरुक शेत्र के मैदान पर कही गई ये अमरवानी है साथ कियों, मशूर जर्मन फिलोसफर शौपन हावर ने लिखा था गीता और उपनिशत्य अध्यन से अधिक हितकर संपूर विश्व में कोई अध्यन नहीं है जिसने मेरे जीवन को शांती से परिचित कराया और मेरी मृत्यों को भी अनन्त शांती का भरोसा दिया ये बाते उन्होंने उस दोर में कही जब हमारा देश गुलामी की बेडियों में जकड़ा हुआ था हमारी संस्कृती हमारी परंपरा को भी कुचलने के अनेक प्रयास की जा रहे थे भारतिये दर्शन को नीचा दिखाने के बरपूर प्रयास चल रहे थे साथ यह दुनिया को भारत के इस पुरातन घ्यान से पमित्रता से परिचीत कराने एका एक बड़ा प्रयास मंच पर विराज्मान वीपित्यों ने किया है और मैरे सामने मौजूद अनेक विद्वानों और भगतों ने भी किया है स्रील भक्ति विदान स्वामी प्रभवाई जी ने तो खुद को बगवद घीता के लिए समर्पित कर दिया रहे जिस प्रकार गांदी जी के लिए गीता और सत्याग्रव जीवन का अहम हिस्सा रहा है उसी तरह स्वामी जी के लिए भी मानोता की सेवा के ये दो मार्ग हमेशा प्रिय रहे यही कारण है कि उन्होंने पहले गांदी जी के नेत्रुतों में भारत छोड़ो आंदोलन में हिसा भी लिया था और देश के आजाद होने के बाद वो मानों मुक्ति की अलब जगाने दे दुनिया के ब्रहमर पर निकल गए अपनी मजबुती चास्ति से हर प्रकार की चुनोतियों का सामना करते हुए उन्होंने इस कौन जेसा एक अब्यान छेड़ा जो आज भगवान सी कृष्टे के दिखाए मार से दुनिया को परिचीत कराने में जुटा हुआ है सात्यों गीता धर्म गरंथ तो है पर ये जीवन गरंथ भी है हम किसी भी देश के हो किसी भी पंथ के मानने वाले हो पर हर दिन समस्याएं घेरती रहती है हम जब भी वीर अरजून की तरह अवमिरने के दोराएं पर खड़े होते हैं तो स्रीमत भगवत की ताह में सेवा और समर्पन के रास्ते इन समस्याओं के हल दिखाती है अगर आप एक विद्यारती है और अवमिरने की स्थिति में है आप किसी देश के राष्टा देख्षे है या फिर मोक्स की कामना रखने वाले आप योगी है आपको अपने हर प्रश्ण का उत्तर स्रीमत भगवत गीता में मिल जाएगा मैं तो मानता हूँ कि गीता मानव जीवन के सबसे बड़ी मेन्यूल भूख है जीवन की हर समस्या का हल गीता में कहीं न कहीं मिल जाता है अब प्रभू ने तो स्पष्ठ कहा है परित्रानाय सादुनाम बिनासाय चदुस्कृताम धर्म संस्थापनार्थाई संभवामी युगे-युगे मतलब दुस्तों से मानो ताके दुश्वनों से धर्ती को बचाने के लिए प्रभू की शक्ती हमारे साथ हमेशा रहती है यही संदेश हम पूरी प्रामाणित्ता के साथ दुस्त आत्माओं अशुरों को देने का प्रयास कर रहे है भाई और बहनो प्रभू जब कहते है कि क्यों वर व्यर्ख चिन्ता करते हो किस से व्यर्ख डरते हो कौन तुम्हे मार सकता है तुम क्या लेकर आये थे और क्या लेकर के जाओगे तो अपने आप में खुद को जन सेवा और राष्ट सेवा के लिए समर्पित होने की पेरणा अपने आप मिल जाती है साथियों हमने प्रयास किया है कि सरकार के हर फैसले हर नीती के मूल में न्याय हो, समभाव हो, समता का सार हो सबका साथ, सबका विकास का मंत्र इसी भावना का परणाम है और हमारी हर योजना, हर निने इसी भाव को परिलिक्षित भी करते हैं चाहे वो ब्रस्त आच्रण के विरूत उठाये गए कदम हो या फिर गरीब कल्यान से जुड़े हमारे ये निरंतर प्रयास रहा है कि अपने पराये के चकर से राजनीती को बहार निकाला जाए साथियों हमारी सरकार का हमेशा से ये द्रडविश्वात रहा है कि भारतिय सहस्कृति, भारतिय मुल, भारतिय परंपरा में दुनिया की अनेक समस्याओं का समाधान है खिल्सा हो, परिवारों के संकट हो, परियावरन से जुड़ी समस्या हो ऐसी हर चुनवती, जिससे दुनिया जूज रही है उसका समाधान भारतिय दर्शन में है योग और आयुरुवेद की मुहिम को विश्व भर में पहचान और उसमें जुटे आपजिसे सहुस्तान और देश के अनेक संतों की तपश्या को हमारी सरकार ने बुलंद आवाद दी है जिसके परणाव स्वरूप आज हेल्थ और वैलनेस के लिए विश्व तेजी से योग और आयुरुवेद की तरफ आकरशित हो रहा है साथियों मेरा ये भी मानना है कि योग आयुरुवेद से लेकर के हमारे प्राचिन ज्ञान और विज्ञान से अभी दुनिया का सही माइने में परिचे होना काफी बाकी है हमारा सर्वस्टेफ अभी दुनिया के सामने आना बाकी है मेरा आप सभी से हमारे पुरातन ज्ञान विज्ञान से जुड़े तमाम कर्मयोगियों से यागर रहेगा कि वो अपने प्रयासों को और गती दे और नई पीडी को भी रिसर्च से जुड़े सरकार आपकी मदद के लिए हमेशा तयार है एक बार फिर इस कौन से जुड़े हर भक्त को हर भारतवासी को मानवता में विश्वास रखने वाले दुनिया के हर व्यक्ति को इस दिव्य भगवत दीता के लिए मेरी तरब से बहुत बहुत बढ़ाई आपने मुझे यहां आमत्रित किया इस पवित्र आउसर का भागीदार बनाया इसके लिए मैं आप सब का बहुत बहुत आभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद भरे कृष्णा तो आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को आपने इसकौन मंदिर के सुमंचे से सुना उन्होंने गीता का ग्यान दुनिया तक पहुँचाते हुए क्या कहा आज बहुत रिलाक्स नजर आ रहे थे प्रधान मंत्री मोदी आज जहां इतनी बड़ी एर स्ट्राइक भारत ने पाकिस्तान के आतंकी ठिकाने पर की है वहीं दूसरी तरफ प्रधान मंत्री मोदी बिलकुल तनाव से रहे नजर आ रहे थे और उसके बाद जब वो मंदिर पहुँचे तो उन्होंने कहा कि आज का दिन बहुत महत्वपून है लोगों को लगा कि शायद वो एर स्ट्राइक के बारे में बात करेंगे लेकिन उन्होंने शांती की बात की उन्होंने यहां से भी गीता ग्यान की बात की आज जिस तरीके की body language कुलकर्णी जी हम प्रधार मंतरी मोधी की देख रहे हैं वो ये बताता है कि अपने आप में कितना साथा confidence इस वो प्रधार मंतरी मोधी को खुद अपनी सरकार पर अपनी leadership पर साथ ही साथ हमारी सेना पर